नमस्कार आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूनी रजकुमार और वक्त हो चुका है सुबह के ताजातरीन खबरों का प्रधानमंत्री कोलकाता बंदरगाह ट्रस्ट की 150 भी बरसगाट के मौके पर आयुजित समाहरों में सामिल होंगे इसके साथ ही वे कोलकाता के चार धरोहर इमारतों को राष्ट निर्मान को समर्पित करेंगे इन इमारतों में पुराना करेंसी बिल्डिंग, बैलवे देरे हाउस, मेट कॉफ हाउस और विक्टोरिया मेमरियल हॉल सामिल है आज से प्रियाग राज में माग मेले की सुरुवात हो रही है इस अपसर पर देश के साधूसन ताज यहां जमा होंगे इस खास आयोजन में विश्व हिंदू परिसंद ने करीब 300 से अधिक बेद पाठ का आयोजन किया है कॉंग्रेस की आज CWC की बैठक होने जा रही है इस बैठक में CEA सहित NRC और NPR पर चर्चा होगी और विपक्ष को एक जूट करने के लिए इस दौरान रणिती बनाई जाएगी आपको बता दे कि विपक्ष 13 जनवरी को सम्मेलन करने जा रहा है जिसमें एक जूटता प्रकट किया जाएगा जारखंड के मुखमंत्री हेमंत सोरेन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे प्रधानमंत्री से मुलाकात के दौरान मुखमंत्री जारखंड में ट्राइवल युनिवरसिटी खोलने की मांग केंद्र सरकार के समक्ष रख सकते हैं पूने में ग्रेंटेक फेर 2020 का आयोजन किया गया है जिसमें देश भर के क्रिसी के स्टोक होलडर भाग ले रहे हैं इस आयोजन का मुख्य उद्देस आनाज के निर्यात को बढ़ाना है कभी कुलगुरु कालिदास संस्कृत विस्विद्याले की और से आयोजित सौवे औल इंडिया औरियेंटल कॉन्फरेंस के उद्घाटन करते हुए उपरास्टपती वेंकेया नाइडु ने कहा कि प्रगती के लिए सांती की काफी जरूरत होती है और उन्होंने कहा कि केवल सम्रिधी आने से खुसी नहीं होती क्योंकि खुसी के लिए आपके पास और चीजों की जरूरत होती है जैन्यू छात्रसंग ने कहा कि वह कुलपती M. जगदिश कुमार को हटाए जाने की अपनी मांग पर कायम है लेकिन फिस बिर्धी को लेकर सहमती बनेगी या नहीं इस पर बाध में फैसला लिया जाएगा छात्रसंग अध्यक्च I.C. घोस्ट ने मानव संसाधन विकास मंत्राले के अधिकारियों से मुलाकात के बाद यह बात कही City of Joy IDBI Federal Life Insurance Kolkata फुल मेराथन के एक और संस्क्रण के लिए तयार है दो फरवरी को होने वाले इस मेराथन के इस साल के संस्क्रण के लिए अब तक कुल 9,05 करन हो चुका है और यह संख्यान लगातार बढ़ता जा रहा है अखिल भारतिया फुटबॉल महासंग ने कहा कि महिला लिग 2019-2020 का अंतिम दौर 24 जन्वरी से बैंगलोरू में सुरू होगा टूर्णामेंट में इस बार देश की 12 टीमें भारतिया महिला कलब फुटबॉल के सिर्ष प्रूसकार के लिए जो राजमाइस करेगी दिल्ली बीजेपी ने 15 सदस्य चुनाव कमिटी का आयलान कर दिया है जिसमें दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष मनोज तिवारी भी सामिल है तिवारी के अलावा कमिटी में अनिल जैन, दुस्यंत गौतम और आर्पी सिंग सामिल है चुनाव से संबंदित काम के लिए 35 पैनल बनाये गए हैं गौर तलब है कि 11 फरवरी को दिल्ली चुनाव के परिणाम घोसित किये जाएंगे बिदेश मंत्री असजे संकर ने स्रिलंका के बिदेश मंत्री दिनेस गुनबर्धन के साथ मचवारों के मामले सहित बिभिन बिसेओं पर चर्चा की तीन दिवसिया यात्रा पर नई दिल्ली आए स्रिलंकाई बिदेश मंत्री ने कहा कि स्रिलंका द्वारा पकरी गई सभी 52 नोकाओं को छोरा जा रहा है सुक्रवार को 200 हिंदी दिवस पर कॉंग्रेस नेता ससी थरूर ने मज़ेदार ट्विट किया जिसकी खूब चर्चा हो रही है उन्होंने अपने ट्विट में लिखा कि जब से तेरा मजा चखा हिंदी इसक में तेरे खो गया थरूर अब तो इंग्लिस भी सोस्ती होगी ये तो हिंदी का हो गया है थरूर आपको बता दे कि अपने अंग्रेजी ज्यान के लिए पुर्व केंद्रिय मंत्री ससी थरूर जाने जाते हैं आर्थिक मोर्चे पर सरकार के लिए एक और सकारात्मक ख़वर आई है तीन महीने तक लगातार गिराबट के बाद अध्योगी कुतपादन सूचकांक नमंबर में 1.8% बढ़ा है मैनुफेक्टरिंग सेक्टर में तेजी के दम पर यहां आकडा सुधरा है एक साल पहले इसी महीने इसमें 0.2% की ब्रधी हुई थी 13 जनवरी को दिल्ली के होटल हायात में सुनिल कांत मुझाल द्वारा लिखित बुक दमैकिंग ओफ हीरो का बिमोचन पुरप्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग करेंगे इस मौके पर संगिता जेटली स्रीमती संतोस मुझाल भी उपस्थित रहेंगी भाजपा के महासचीब राम माधम ने कहा कि अनुछे 370 के अधिकतर प्रापधानों को खत्म करने के बाद जम्मो कस्मिर के अधिकतर नेताओं को छोड़ दिया गया है और 63-25 नेताओं को लेकर उम्मिद है कि अगले कुछ हपते में उन्हें भी रिहा कर दिया जाएगा आपको बता दे कि 5 अगस्त को जम्मो कस्मिर में अनुछे 370 और 35 से हटाया गया था वरिस्ट समाजवादी नेता सरद्यादब ने कहा कि CA, NRC और NPR एक दूसरे से अलग नहीं बलकि तीनों एक ही है सरद्यादब ने लोजद की रास्टिय कारेकार्नी की बैठक को संबोधित करते हुए यह बात कही साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार की यह दलिल गलत है कि CA और NRC अलग अलग है कॉंग्रेस महासची प्रियंका गांधी ने कहा कि कॉंग्रेस की सरकार आई तो CA और NRC को खत्म कर देंगे उन्होंने कहा कि इस पुलन को लेकर प्रतिक्रिया गांधिवादी तरीके से होना चाहिए आपको बता दे कि प्रियंका गांधी वारानसी के दोरे पर थी जहां बियेचियू के चात्रों से मुलाकात की और उन्हें जीत की बधाई दी पश्यमंगाल के राजपाल जगदीब धनकर ने कहा कि वह ममताब एनरजी के साथ हर मुद्दे पर बाचित करने को तयार हैं राजपाल ने कहा कि मेरा मानना है कि सम्विधान में बाचित ही एक मातर रास्ता है मैं मुखमंत्री के साथ राजभवन या राजसची वाले में या फिर किसी कॉफी हाउस में कहीं भी किसी भी मुद्दे पर बाचित करने को तैयार हूँ मध्यपरदेश के मुखमंत्री कमलनात केंद्र सरकार के C.E.A. को राज़े में लागू ना किये जाने की बात पर अडिग है कमलनात का कहना है कि कानुन बनाते समय और बड़े फैसले के वक्त सर्वसमत्ती के प्रयास होते हैं मगर C.E.A. के लिए सर्वसमत्ती नहीं बलकि सहमत्ती का सहारा लिया गया दिल्ली विधान सभा चुनों में अपने घोसना पत्र के लिए कॉंग्रेस ने रास्तिया राजधाने में लोगों की राय जानने के मकसद से दिल्ली के दिल की बात कॉंग्रेस के साथ नामक अभियान की सुरुवात की है इस अभियान के तहट कॉंग्रेस वाटसेप, बेब साइट और सोसल मीडिया के अलग-अलग मंचों के माध्यम से जनता की राय लेगी उत्तर प्रदेश में अप्रमानपत्र भारत के महारजिस्टार द्वारा तयार कराये गए सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम सौप्ट्वेर के जरिये किया जाएगा 31 जनवरी 2020 के बाद E-District Portal E-Nagar-Sewa के जरिये पंजीकरन व्यवस्था पूरी तरह से बंद हो जाएगी इस योजना के थैट सरकार लाभारतियों को खेती के लिए सहायता, आजी विका के लिए सहायता, वित्य सहायता और ब्याज मुक्त फसल रिन देने का प्रारूप तैयार कर रही है दिल्ली से हमारे संबादाता आसिस कुमार बता रहे हैं कि कॉंग्रेस उत्तरपुर्व के लोगों को कॉंग्रेस पार्टी के साथ अस्थाई रूप से जोडने के लिए उत्तरपुर्व सेल का गठन कर रही है दिल्ली प्रदेस कॉंग्रेस कमिटे के अध्यक सुभास चोपडा ने कहा कि उत्तरपुर्व सेल गठन से दिल्ली के संगठन को और मजबूती मिलेगी उत्तरप्रदेस के महोबा से हमारे संबादाता पुस्पेंद्र कुमार बतार है कि भाजपा जिलाध्यक्ष जितेंद्र सिंग सेंगर ने दो दिवसिया प्रदेस अस्तर्य सेमिनार का आयोजन पान अनुस संधान केंदर में किया इस अबसर पर प्रदेश के प्रमुख पान किसानों को सम्मानित किया गया उत्तर प्रदेश के संभल से हमारे संभादाता सिताराम कुस बहा बतार है कि जनपत गउम मौव भूड में बिजली भाग के अधिसासी अभियंता ने जानकारीदी की ग्रामिन छेतर में सरकार ने किस्त योजना की सुरुवात की है जिससे लोगों को सुबधाई मिलेगी इसके तहत 24 महिने की किस्त बांधी जाएगी जिस कारण लगातार ट्रांसफर्मर में खराबी आने के बाद तुरंट ट्रांसफर्मर को बदला जा सकेगा बिहार के पटना से हमारे संबादाता राजिस कुमार बतार है कि पूर्णिया में हम पार्टी के द्वारा एक दिवसिय कारेकरता बैठक का आयोजन किया गया इस कारेकरता बैठक में पंचायत कमेटी अस्तर पर कारियों की समिक्षा की गई वही पूर्णिया के जिलाध्यक्ष राजेंद्रियादब को बिस्यस अधिकार दिये गए बिहार के पटना से हमारी संबादाता राजिस कुमार बता रहे कि इंडियन वाटर वर्क एसोसियेशन का बावनवा वार्षिक सम्मेलन नेशनल इंस्टिट्यूट अफ टेकनोलोजी प्रिसर में आज आयोजन किया गया दो दिनों तक चलने वाले इस वार्षिक सम्मेलन का उधगाटन बिहार के राजपाल ने किया बिहार में सिल्क और हेंडलूम उध्योग को बाजार देने के लिए उध्योग विभाग ने हेंडलूम हाट बनाने का निर्ने लिया है राज सरकार द्वारा गया मुझपरपुर छपरा और भागलपुर में खादी पार्थ का निर्मान किया जाएगा इस आसाई की जानकारी उध्योग विभाग के मंत्री स्यामरजक ने दी उत्तर प्रदेश के पिलिभीत से हमारे संबादाता सर्फराज खान बता रहे हैं कि भाजपा सांसद वरुन गांधी ने जरूरतमन लोगों को कंबल बित्रन किये इबम गरीबों को हर संभब सहायता देने का वादा किया हाला कि इस दौरान कुछ लोगों को कंबल नहीं मिल पाया वे निरास देखे गए तो ये थी सुबह के ताजातरीन खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है घंटी है उसे भी दबा दिजे ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट